कटनी के बड़वारा इलाके में चल रहे अवैद रेत उत्खनन के खिलाफ सैक्डों ग्रामीडों ने तैसिल दार को ग्यापन सौपा और धरने की चेतावनी दी है दरसल बड़वारा तैसिल शेतर में नियम कायदों को दरकिनार कर रेत का वैद उत्खनन और परिवहन किया जा रहा है रेत मास्याओं दोरा बड़वारा तैसिल शेतर के गुड़ा देवरी सक्रीगर्ड सांधी रेत खदान में जेसीबी और पॉपलिन नसीम नदी के भीतर उतार कर नदी का सीना चलनी किया जा रहा है इसकी शिकायत ने लगातार ग्रामीडों दोरा जिम्मेदार आधिकारियों को की जा रही थी इसके बावजूद प्रिशासन खामोशी इक्तियार किये हुए है वहीं आज अवैद रेत उत्खनन का विरोज जताते हुए सैकड़ों की तादाद में बढ़वारा तैसील शित्र के ग्रामीडों ने तैसील कारेले पहुँचकर विश्टा कमपनी और प्रिशासन के खलाब जमकर नारे बाजी करते हुए अवैद रेत उत्खनन और परिव देने आये हैं जिसमें के NGT के नियम के तहत 15 अक्टूबर तक कोई भी रेत नहीं निकाल सकता और विश्टा कमपनी आज महिनों से जब से बरसात थोड़ा कम हुई है हर नदी में पोकलिंग मसीन के दोरा पानी के अंदर से रेत निकालती है और नदी के दिसा को मोडती है इसके लिए ना प्रसासन ध्यान दे रहा है ना किसी प्रकार से कोई कारवाही कर रहे हैं ये लोग कुछ भी करें दस दस पंदरा पंदरा इनकी फोर भिलर अवैद रूप से बिना परमीशन के घूमती रहती है रातो दिन जिससे छेतर की जनता परिसान है और डरी हुई है और ये हर जगह जहां इनकी इक्षा होती है बिष्टा कंपनी वालों की वहां नाकाए खोलते हैं वहां गाड़ियां रोकते हैं जवरजस्ती उनसे पैसा लेते हैं अवैद रूप से रेत निकालके बगएर सासन को टेक्स दिये हुए बोलते हैं कि हम इस जिले में पूरा क पीछेट रेत निकालते हैं इसके लीए ना प्रसासन ध्यान देती ना पुलिस वाले द्यान देतेाँ और योडिशेटर का एक टेक्टर बगएर राल्डी का निंखलता है तो इसके पीछे पुलीज वाले जाते हैं और विश्टा वाले दियत कहते हैं कि पुलीस वाले इस ट्रेक्टर को पगड़ के लेके प्रसाशन उपर से नीचे तक रिश्वत लेता है प्रसाशन के सामने दिन दहाडे मौत हो रही है विश्टा कंपनी अवे दुद्खनन कर रही है अगर तीन दिन के अंदर प्रसाशन दौरा इनके उपर कारवाही नहीं की गई तो उग्रंदोलन किया जाएगा जिसकी हो देकी होगी